Hello friends, welcome back to my YouTube channel being Bookish. So आज के लेसन में हम पढ़ने वाले हैं कि what is Pauli's exclusion principle and what is Hund's rule of maximum multiplicity. इस चीज़ को समझने के लिए आपको Aufbau Principle आना चाहिए। अगर आपको Aufbau Principle नहीं आता है तो मैंने एक वीडियो ऑलरेडी उस पर बनाया हुआ है, तो मैं तो आपको सजेस्ट करूंगा कि पहले आप Aufbau Principle अच्छी तरह समझ लीजिए, उसके बाद इस वीडियो को देखने आइए। उसका लिंक मैं अभी आई कार्ड में डाल देता हूं, आपको अभी ऊपर में दिखेगा, या आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी उस वीडियो को देख सकते हैं। और इस वीडियो के एंड में भी मैंने Aufbau Principle का लगाया हुआ वीडियो, तो वहाँ से भी क्लिक करके Aufbau Principle देख सकते हैं। So let's get started. लेकिन ये दोनों प्रिंसिपल पढ़ने से पहले हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि why we need Pauli exclusion principle and Hund's rule of maximum multiplicity for the electronic configuration of the elements. तो इसकी नेसेसिटी जानने के लिए हम पहले electronic configuration of few elements निकालेंगे। कुछ एलिमेंट्स की हम electronic configuration निकाल के देखते हैं, उससे मैं आपको ये दिखाना की कोशिश करूंगा कि why we need Pauli exclusion principle and Hund's rule of maximum multiplicity. सबसे पहले हमें याद होना चाहिए कि ये S, P, D और F इनकी वैल्यूज़ क्या है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ कि जो S होता है उसकी वैल्यू होती है ज़ीरो, है ना, फिर P की वैल्यू होती है वन, है ना, और D की वैल्यू होती है टू और F की वैल्यू होती है थ्री। तो चलिए अब उसके बेसिस पे अब हम यहाँ पर electronic configuration करते हैं। सबसे पहला है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन की electronic configuration है वन एस वन। इसकी ऑर्बिटल डायग्राम कैसे बनेगी, ये हम एक बॉक्स बना लेंगे, और चूंकि ये हाइड्रोजन के पास एक ही इलेक्ट्रॉन है तो उसका ऑर्बिटल डायग्राम कैसे बने, एक इलेक्ट्रॉन के साथ इस टाइप से कुछ बन जाएगा। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आप इसे इस टाइप से भी बना सकते हैं। कैसे, ये अपोजिट स्पिन के साथ एक ही है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, आगे दिक्कत आएगी उसमें हम डील करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हीलियम। हीलियम का क्या है वन एस टू। तो वन एस टू में क्या है, एक बॉक्स बनाएंगे, एक इलेक्ट्रॉन ऐसे दिखाएंगे और एक इलेक्ट्रॉन ऐसे दिखाएंगे। अब यहाँ से आपका सवाल उठाना स्टार्ट हो जाएगा कि मैंने ये दूसरा जो इलेक्ट्रॉन है मैंने इसे ऐसे ही क्यों बनाया, मैं दोनों इलेक्ट्रॉन को ऐसे क्यों नहीं बनाया। तो चलिए इस पे आप थोड़ा सा डील करके बात करते हैं। उसके लिए हम जानेंगे Pauli's Exclusion Principle. सबसे पहले इसे रीड करते थे कि यह क्या कहता है।
Only two electrons may exist in the same orbital and these electrons must have opposite spin. तो only two electrons may exist in the same orbital, ये तो हम Aufbau Principle में जान चुके हैं कि एक ऑर्बिटल में दो ही इलेक्ट्रॉन रह सकता है। लेकिन यहाँ पर जो मेन बात है ये क्या है कि जो इलेक्ट्रॉन रहेगा जो एक ऑर्बिटल में, वो दोनों अपोजिट स्पिन के साथ रहना चाहिए। जी हाँ, अब आप समझ गए होंगे कि Pauli Exclusion Principle क्यों नेसेसरी है, क्योंकि यही हमें बताता है कि जो एक ऑर्बिटल होगा उसमें जो दो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो दोनों सेम स्पिन के साथ नहीं होंगे बट अपोजिट स्पिन के साथ होंगे। अब हम लिथियम की बनाएंगे ऑर्बिटल डायग्राम। तो लिथियम की कैसे होगी, वन एस टू, तो इसके पास तीन इलेक्ट्रॉन होता है, तो पहला जो ऑर्बिटल उसमें दो इलेक्ट्रॉन चल गया ऑपोजिट स्पिन के साथ। दूसरा ऑर्बिटल वो भी एस है तो उसके पास भी एक ही ऑर्बिटल है तो उसमें भी एक इलेक्ट्रॉन बनेगा। तो इसमें आप कैसे बना सकते हैं, इसमें ऐसे बना सकते हैं, ऐसे बना, मैंने ऐसे बना दिए। अब देखते हैं बेरिलियम की। बेरिलियम क्या है, one S two, two S two, तो एक बॉक्स ऐसे बनेगा, इसमें दो इलेक्ट्रॉन रहेंगे दोनों ऑपोजिट स्पिन के साथ, और एक और एस ऑर्बिटल रहेगा एस, इसमें भी दो इलेक्ट्रॉन बनेंगे ऐसे, ठीक है। अब देखते हैं बेरे बोरोन का। तो बोरोन की ऑर्बिटल डायग्राम कैसे बनेगी, पहला वन एस टू बनेगा, उसके बाद टू एस टू, फिर टू पी वन। तो चलिए इसे ड्रॉ करते हैं। वन एस टू, तो एस में एक ही ऑर्बिटल रहता है, उसमें दो इलेक्ट्रॉन मैंने बना दिए, ये बन गया। आगे एक और बॉक्स बनाएंगे, इसमें दो इलेक्ट्रॉन रहेंगे ऐसे। अब यहाँ क्या है, टू पी वन है, तो अगर आपको याद हो तो पी ऑर्बिटल में, सॉरी पी सबशेल में तीन ऑर्बिटल रहते हैं, तो मैं यहाँ तीन ऑर्बिटल बना लेता हूँ। अब बताइए ये जो एक इलेक्ट्रॉन है ये इसमें जाएगा, ये इसमें जाएगा, या फिर ये इसमें जाएगा, किसमें जाएगा बताइए। हाँ, तो एक बात मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि तीनों ऑर्बिटल की एनर्जी सेम होती है, इस बात को आप नोट कर लीजिए कहीं। तीनों ऑर्बिटल की एनर्जी क्या है, सेम है। तो आप ये जो एक इलेक्ट्रॉन है इसे आप यहाँ भी डाल सकते हैं, यहाँ भी डाल सकते हैं और यहीं भी डाल सकते हैं, कहीं भी डाल सकते हैं, है ना। तो अभी हम लोग देखने के लिए पहले ऑर्बिटल में हम लोग डाल लेते हैं, एक इलेक्ट्रॉन ऐसे डाल दिए। अब और ज़्यादा अभी इंटरेस्ट आने वाला है, देखते हैं कैसे। अब कार्बन की electronic configuration हम करते हैं, one S two, two S two तो आप ड्रॉ कर लेंगे, अब तो आप एक्सपर्ट हो गए होंगे। अब देखते हैं हम कार्बन के टू पी टू के ऑर्बिटल की। तो टू पी टू कैसे बनेगा, इसमें तीन ऑर्बिटल हो जाएंगे, पहला इलेक्ट्रॉन यहाँ जाएगा। अब दूसरा इलेक्ट्रॉन मैं यहाँ ड्रॉ करूँ कि यहाँ ड्रॉ करूँ कि यहाँ ड्रॉ करूँ, तो इसके लिए हमें जानना होगा Hund's Rule of maximum multiplicity. तो जानते हैं, सबसे पहले इसे रीड करते हैं कि ये क्या कहता है कि pairing of electrons in the orbitals Belonging to the same subshell does not take place until each orbital is singly occupied. तो इसके हिसाब से क्या कहना चाहता है कि जो पेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होती है, जैसे कि P हमारा जो सबशेल था इसमें तीन ऑर्बिटल रहेगी। अब जब कार्बन के केस में क्या था कि टू पी टू था, तो मतलब कि एक इलेक्ट्रॉन मुझे यहाँ बनाना चाहिए और एक इलेक्ट्रॉन मुझे यहाँ बनाना चाहिए, ऐसा मैं कर सकता हूँ, है ना। लेकिन ये जो Pauli Exclusion Principle है, <clears throat> सॉरी Hund's Rule है, इसमें क्या बोल रहा है कि पेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन कब होगा, जब ऑल द सबशेल, जब जो सारे सबशेल हैं, है ना, वो क्या हो, सिंगली ऑक्यूपाई हो, सारे सबशेल जब सिंगली ऑक्यूपाई हो जाएंगे, मतलब कि ये जैसे कि P वाला सबशेल है, इसमें तीन ऑर्बिटल है, अगर ये भी ऑक्यूपाई हो गया सिंगली, मतलब इसमें एक इलेक्ट्रॉन आ गया, इसमें एक इलेक्ट्रॉन आ गया और इसमें एक इलेक्ट्रॉन आ गए, उसके बाद हम किसी एक ऑर्बिटल को लेकर उसकी पेयरिंग करना स्टार्ट कर सकते हैं, पहले अभी नहीं करेंगे। तो उस हिसाब से कार्बन की जो ऑर्बिटल डायग्राम वो कैसे बननी चाहिए, एक ऐसा बॉक्स है टू पी टू की, है ना, तो पहला इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आएगा, दूसरा इलेक्ट्रॉन कहाँ आएगा, यहाँ पर आएगा, ठीक है। आप थर्ड नहीं बना सकते, लेकिन अभी पेयरिंग नहीं करनी। पेयरिंग कब करनी, जब सारे सबशेल या सबसे सारे ऑर्बिटल जब सिंगली ऑक्यूपाई हो जाएं। तो उस बेसिस पर अब हम नाइट्रोजन की ऑर्बिटल डायग्राम भी बना सकते हैं। One S two, two S two तो बन जाएगा, अब टू पी थ्री कैसे बनेगा वो हम देखते हैं। चलिए पहला एक बॉक्स बना देंगे, टू पी थ्री में बना रहा हूँ, ठीक है। इसमें तीन ऑर्बिटल रहेंगे इस सब शेल में। पहला इलेक्ट्रॉन यहाँ जाएगा, दूसरा इलेक्ट्रॉन यहाँ जाएगा और तीसरा इलेक्ट्रॉन यहाँ जाएगा। और ये जो इलेक्ट्रॉन है, मैं ऐसे इसे बना रहा हूँ, सब पैरेलल है, कोई ऑपोजिट स्पिन नहीं है, लेकिन आप इसे उल्टा सीधा ही बना सकते हैं। बस आपको खाली याद रखना है क्या कि पेयरिंग कब होगी, जब सारे सबशेल अब सिंगली ऑक्यूपाई हो जाते हैं। तब अब हमारा जो नेक्स्ट है, नाइट्रोजन के बाद जो आता है ऑक्सीजन, तो उसकी ऑर्बिटल डायग्राम कैसे बनेगी, उसका क्या होगा, वन एस टू होगा, टू एस टू होगा, टू पी थ्री होगा, नहीं टू पी थ्री नहीं, टू पी फोर होगा, क्योंकि पी में हमारे सिक्स इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं। आपको ये बात समझना पड़ेगा, ऑर्बिटल थ्री है लेकिन इलेक्ट्रॉन कितने हो सकते हैं, छः इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। तो खाली मैं लिख देता हूँ टू पी कितना होगा, two P four, two P four होगा। ये किसका है, कार्बन का है, ठीक है, इसे आपको याद रखना पड़ेगा, ये कार्बन का है। कार्बन का क्या होगा लास्ट में, one S two, two S two, two P four. अब चलिए इसके ऑर्बिटल डायग्राम हम बनाते हैं, इसे अब हम ज़्यादा क्लियरेंस होगा। तो ये फिर से मैंने पी ऑर्बिटल बना दिया, पहला इलेक्ट्रॉन यहाँ पर जाएगा, सेकंड इलेक्ट्रॉन यहाँ पर जाएगा और थर्ड इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, यहाँ चल जाएगा। अब क्या है, फोर्थ इलेक्ट्रॉन यहाँ डालूँ कि यहाँ डालूँ कि यहाँ डालूँ, तो मैं तो आपको रिकमेंड करूँगा कि आप सीक्वेंसली जाइए, तो सबसे पहले में चलते हैं। अब यहाँ से पेयरिंग होना स्टार्ट होगी और अब यहाँ से हमारा Hund's rule of maximum multiplicity लगना स्टार्ट होगा। तो I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा कि why we need Pauli exclusion principle and Hund's rule. तो अब अगर आपको ये Video अच्छा लगा तो please like the video and subscribe to my channel for upcoming videos.
नेक्स्ट वीडियो में हम बचे हुए एलिमेंट्स की भी electronic configuration करेंगे और उसके बाद आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कि how to do the electronic configuration of first thirty elements.